शिवयोग साध्रकों को प्रदान करते हैं जिसकी शक्ति से साध्क की जीवन में सुखद बदलाव आने लगते हैं और उसके जीवन में सुख शांती सफलता और संपनिता के नए मार्ग खुलने लगते हैं आनन्द का जो अनुभूती है वो और हर रोज बढ़नी चाहिए रिवर्स गेर नहीं लगाना अब तो आगे की तरह बढ़ना है पैदा हुआ जवान हुआ बस वोई अब यही अटक है and I must remain ever youthful क्योंकि internal me जो मैं भीतर हूँ वो हमेशा जवान रहता है वो कभी बुड़ा नहीं होता है वो कभी मरता नहीं और जिस दिन मैं बाहर और मैं भीतर एक हो गया उस दिन मैं जनम मरन के बंधन से बाहर हो जाओंगा तब मैं रहूंगा यह शरीर रहे या ना रहे मैं रहूंगा तो यहां से यहां और यहां से फर्दर प्रमोशन डिमोशन नहीं जब आखरी समय आए समाधी में बैठो सुश्मना नाड़ी से अपनी चेतना को उठाओ सहस्त्रार से पार तुम्हे ज्यान हो जाएगा कि कौन सी घड़ी कौन सा समय कब चाने का डिपर्चर है वो तुम्हे डिसाइट करोंगे यू मस्ट बिकम दुक्रियेटर अफ यू ओन टेस्टिनी तुम्ही अपने भाग्यों के विधाता हो एक भी दिन बेकार नहीं जाने देना वापिस नहीं आएगा ये दिन रेलिश टुडेः लिव इन टुडेः और हम लोग भी कववा खाके नहीं आए हमें भी जाना है एक दिन लेकिन याद रखो कि जाना है एक दिन कुछ अच्छा करके जाना हसते वे जाना तुम जो तिर्माए हो कोई बोलता है मैं मनुश्य हूँ आत्म साक्षतकार करना चाहता है मैं कह तुम गलत कह रहे हो यार you are not the human being you are the being of light तुम स्वयम आत्म साक्षतकार हो तुम स्वयम सत चित आनंद हो तुम स्वयम जोतिर्माए हो ये मनुश्य शरीर तुमने इसलिए धारन किया कि शरीर के माध्यम से तुम स्वयम को जो तुम अनंत हो उसको अनुभव कर सको इसलिए ये समय ये शरीर बेकार के परपंचों में नहीं लगा इसमें जीवन वियर्थ नहीं कर देना मुझसे पूछते हैं कि धर्म की परिभाशा क्या है What is the definition of a religion देखो definition तो धर्माचारिय बताएंगे मैं तो ये बता सकता हूँ कि धर्म एक physical level पे है धर्म physical level पे कपड़े, स्थान, behavior, भाव, भंगिमा, rituals, और फिर धर्म, एक consciousness, एक cosmic level पे है और धर्म, religion, consciousness level पे है आप लोग किसी भी धर्म के हो उसमें मैं कोई छेड़ चाड़ नहीं करूँगा पर हाँ तुमको physical level से cosmic level के religion में ले जाऊंगा जगड़े बहुत कम हो जाएंगे अनभुतियां ज़्यादा हो जाएंगे और ज़्यादा समय मेरे साथ रहे तो तुमें तुमारे ही धर्म में मैं consciousness level के धर्म में ले जाऊंगा और वहीं तुमको वो दिखाई देगा और वो आप जो है वो आप जी ही होंगे वो दस्वा दर्वाजा होगा तुमारे भीतर अनन्त की शक्तियां है तुमारे अंदर infinite healing powers है कोई भी रोग असाध्य नहीं है हर रोग को ठीक करने की तुमारे अंदर शमता है किसी ने पूछा वो कैसे बहुत सिंपल सी बात है यदि तुमारे अंदर शमता है रोग को पैदा करने की यदि तुमारे अंदर ग्यान है किसी रोग को पैदा करने की तो तुमारे अंदर वो wisdom भी होगा कि इस रोग को कैसे reverse किया जा सके शिवयोग वही रास्ता तुम को दिखाएगा तुम प्रकृति के बने हो और प्रकृति के साथ जुड़ने पर ही तुम स्वास्त को जादा प्राप्त कर पाऊ गोई ना तुम फैक्टरी में बने ना तुमारी खेती किसी फैक्टरी में बने लेकिन आज का मनुश्य फैक्टरी में घुश गया फैक्टरी प्रोडक्ट में घुश गया और उन्होंने अब अपनी जमीन में और अपनी खेती में भी वही फैक्टरी प्रोडक्ट घुशा दिये मैं तुम्हें तुमारे शिव की तरफ ले जाता हूँ और उस शिव से ही खेती करना और शिव से ही अपने शरीर को स्वस्त करना ये शिवियोक के सिध्धों ने जो 84 लाख योनिया होती हैं 84 जीमों को बड़े ध्यान से उन्होंने देखा और उनसे क्रियाएं बनाई अलग लग क्रियाएं जैसे सर्प क्रियाएं क्रूर्म क्रियाएं और फिर आज के कल्यूग में आधुनिक समय में ये देखा गया कि मनुष्य के पास रहने की जगान तो कम हो गई और जादा समय वो अपने ओफिस में ही बैठा रहता है जो स्टडीज लेटे स्टडीज बताती हैं यदि कोई व्यक्ति एक घंटा सुबा जोड़दार एक्सरसाइज करता है और फिर टेस्क जॉब में बैठ जाता है सारा दिन बैठा रहता है तो उसके लिए सफिशन नहीं है उसको कम से कम एक घंटा बैठने के बाद साथ मिनट खड़ा होना जरूरी है और उसको बैलेंस बनाने के लिए और दिन में दो या तीन बार कुछ फिजिकल मॉमेंट ऐसे करने चाहिए जिसमें आपकी स्पाइनल कॉड का मॉमेंट हो यदि आप पूर्ण रूप से स्वस्त रहना चाहते हैं तो ये जो सुक्ष्म क्रियाए मैंने इसलिए बनाई कि आपके शरीर की वो मास्पेशिया और इंटर्नल ओर्गन्स जिसको आप कभी एक्सरसाइज नहीं दे पाते हैं आप उनको एक्सरसाइज देओ शरीर करूप से अपने को स्वस्त बनाना है और उसी के साथ साथ जो वनस्पती जो आईरुवेदिक होब्स हैं उसका सेवन आप लें सुभा त्रीशक्ती और साम को त्रीशक्ती इस अहरिथा यह आप करोगे और देखोगे कि काफी आपको आरामा आएगा तो यह डिटॉक्सिफिकेशन होई फिजिकल लेवल की अब emotional और mental level पे जो detoxification है वो शिवयोक की साधना के द्वारा आप करते हैं इस healing के द्वारा इस शक्ति के द्वारा आप अपने को भी स्वस्त कर सकते हैं और अगर परिवार में आपका कोई स्वस्त नहीं है उसको कोई बिमारी या कश्ट हो गया है तो उसमें आप healing वो भी कर सकते हैं तो इलाज के साथ-साथ अगर इसको compliment करते हैं तो वो ज़्यादा फाइदा होगा है उसके साथ cosmic medicine में मैंने बताया था कि जो भी आप allopathic medicine लेते हैं या अब जो भी chemo therapy या कुछ भी किसी को डलती है तो आप कोशिश करो कि उसके क्योंकि जितनी pharmaceuticals थी उनको मैंने कहा था कि आप ये जो कर रहे हैं इसके side effects हैं तो आप ये chemical molecules को biomolecules में convert कर दो शिवयोग के द्वारा आप कर सकते हैं और US में जो cancer institute है वो इस चीज के उपर बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं और उनको success rate बहुत ज़्यादा मिल रहा है वहाँ पे हमारी एक शिवयोगी जो head of the department है Dr. Bad Dupre she is adopting this तो आप अगर अब ये जो शक्ति आपको दी है जो भी कोई medicine regular ले रहा है आप वो शक्ति उस पे डालोगे तो उसमें molecular change आएगा वो molecule जो है वो bio molecule में convert हो जाएगा जिस से उसका जो beneficial effect है वो ज़्यादा होगा और जो side effects है वो उसके minimal हो जाएगे इवन जो आप chemotherapy या कोई जो करवाता है Cancer Institute में अगर है तो उन medicines को अगर कुछ देर तक आप शिवयोग शक्ति देते हैं तो वो जो result आएंगे वो result different आएंगे अगर आप test करना चाहते हो तो एक group के उपर normal chemotherapy दो और एक पर शिवयो cosmic medicine दा दो आप देखोगे success भी ज़्यादा होगी side effects जो है वो बिलकुल minimal हो जाएगे आप लोगों से ये प्रार्थना होगी कि electronic घडियां मत पहना करें खास कर जब आप साधना करने लगो तो please do not wear the electronic watches उससे अच्छा तो आप शिरी अंतर पहन लो क्योंकि हम भूलते जा रहे हैं जो physics का principle है कि energy pointed portion पर ज़्यादा energy बहती है और आपके body के जो pointed portions है these are the fingers इसलिए अंगुठियां यहाँ पहनी जाती है उसके बाद पहले समय में रिवाज तक कड़ा पहने का अमा लोग भारतवर्ष में सोने की चूडियां metal क्यों पहनती हैं, चांदी क्यों पहनती हैं क्योंकि यहाँ से वो cosmic energy वो अंदर जाती है तो आप जो है वो श्री अंतर का जो बनावट है वो cosmic energy को एक्टरेट करता है, आप उसको ले लो तो महंगा महंगा ना करके मैंने साधारन उसका किया है आपको महंगे की जरुत है, उसको gold polish करा लो आपका ornament भी बन गया, और plus वो जो है धातू एक study हमने और करी थी कि जब seven elements को seven metals को हमने एक के साथ एक के साथ एक किया तो वहां से जो energy pass हुई, वो electricity में convert हो रहे थी मैंने कहा ना कि शिवयोगियों के पास सारी technology है electricity produce करने के भी है, लेकिन वो जंजट पढ़ जाएंगे जितना चाहिए, अभी जरुत है पूर्ण स्वास्त की, जरुत है खेती की, जिससे किसान जो है, वो संपन्न हो किसान के प्रती श्रद्दा इसलिए है, क्योंकि एक आम आत्मी को जीवन में डॉक्टर की जरुत, शायद साल में एक बार पढ़ती है नाई की जरुत, शे महिने में बाल काटने वाले की बारती है भगवान न करें, वकील की जरुत पढ़ें, तो जीवन में एक यां दो बार पढ़ती है लेकिन किसान की जरुत, आपको दिन में तीन बार पढ़ती है नाशता के टाइम, लंच टाइम और दिनर टाइम तो इसलिए शिवयोग में हम किसान को ज़्यादा महत्व देते हैं because he is the integral part of every human being's life हर किसी के जीवन का वो integral part है, तो उसके बारे में हमको अच्छा सोचना हो तो ये no electronics और जो cell phone है, उसको sleeping mode में नहीं करना, aeroplane mode में कर देना क्योंकि जो वाइफाई है, वो आपके cellular energy system के साथ interfere करता है रात्री को आप एक नियम बांध लो साथ बजे, छे बजे, साथ बजे, आठ बजे, घर के जितने वाइफाई और cell phone है, सब को switch off कर दो थोड़ा अपने लिए भी जीना सीखो, अभी दुनिया के लिए जीते, cell phone दुनिया के लिए है न, किसी का message आ जा जागा learn to live for your own cell phone से, और सुभा निर्धारित कर लो कि 8 बजे या 9 बजे मैं switch on करूंगा, उससे पहले और पहले cell phone जब नहीं था तब भी तो आप थे, अब क्यों, why we become slave of this technology, the technology we should use it for our benefit, not to become the slave of the technology, फिर मेरे से बहुत से लोग बोलते हैं कि मेरे पास time नहीं है मेरे पास shiviyog में आने का time नहीं है, मैं आप क्या करते हो, कि मेरा business बहुत भारी business है, तो मेरा उत्तर होता है, your body is your first business, यह शरीर है तो business कर पाओगे, और यह शरीर ही नहीं है, तो क्या कर पाओगे, मेरी कल को बहुत जबर्दस्त appointment है, मैंने का अगर यह शरीर है तो appointment भी भुकता होगे, और अगर शरीर को कहीं और जाना पड़ गया, तो कोई appointment भी जा होगे, तो learn to settle your priorities, your body is not doctor's business, जो अभी तक सोचते आयो कि यह मेरा शरीर doctor का business है, no, your body is your business, और यह शरीर है, तो तुमने जितनी कमाई करी हो, उसको भोग सकते हो, अगर शरीर बढ़िया है, तो बढ़िया गारी खरीदी, उसका comfort ले सकते हो, और अगर यह शरीर दुखरा है, तो हवाई जाज में भी बिठा दो, तुमारे को discomfort होगा है, so the first priority, my first priority is my body, my body is my profession, my body is my job, my body is my business, first business, यह अपने से कह दो, और 24 घंटे में, कम से कम, कम से कम, अगर बहुत ही इसको lower level पे treat करूँगा, तो दो घंटे मैं इसको दूँगा, शरीर को, बाकी 22 घंटे, जो यह शरीर से करवाऊंगा, वो करूगा, तो जो शरीर से करवाना है, जो मन से करवाना है, जो आत्मा से करवाना है, उसको तो समय दोगे न, होगे दोगे कुछ नहीं तो ये बड़ा जरूरी है अपने को स्वस्त करने के लिए आपने दो घंटे तीन घंटे पूरा सब करके जस्ट भी विद यूर ओन सैल और ये क्रियाएं करो साधना करो और फिर उसके बाद जो भी काम करना है उसको करो आपने देखा आस्ट्रियन जो हमारी सादक है कि जब किसान खेतों में शक्ति डाल रहा था तो शक्ति डालते डालते उसका डिप्रेशन भी दूर हो गया उसकी बिमारियां भी दूर हो गई, इसलिए जितने भी किसान आते हैं, शिव योग को जो अपना रहे हैं, वो कहते कि हम रोग मुक्त होते जा रहे हैं, अब मेडिकल बिल नहीं आ रहा है, क्योंकि वो जो कोस्मिक एनरजी है, वो पहले शरीर में प्रवाहित होती है, वो जीवन देने वाली, जीवन दाइनी शक्ति, जब शरीर में प्रवाहित होती है, तो जीवन नश्ट करने वाले जो एनरजी है वो उसको खतम कर देगी तो धर्ती को खेती को आप जो शक्ती दोगे पहले वो शक्ती तुमारे अंदर रुपांतरन करेगी तुमारे अंदर अगर कोई रोग आ चुका है दीरे दीरे खतम होगा अगर वो आने वाला है तो आने से पहले वो खतम हो जाएगा उसके बाद वहाँ हो घर के अंदर अपने परिवार के सभी सदस्यों को देख करके शक्ती पूरे घर पे डालना और घर के लोगों पे डालना वो हील भी हो जाएंगे और कहीं भी कोई negativity है वो दूर हो जाएगी और घर का जो वास्तु है वो बहुत अच्छा हो जाएगा energy बहुत ज़्यादा positive हो जाएगी मेरे पास अभी समय नहीं है नहीं तो मैं आपको सिखाता कि कैसे जो है दूर बैठे ही किसी के घर जाए बगएर ही उसका वास्तु कैसे देखा जा सकता energy वास्तु कैसे change किया जा सकता तो ये आप ले करना है क्योंकि ये देखा गया है कि जो लोगों में जगड़े होते हैं या कोई विवाद होता है या कुछ भी होता है तो वो तभी होता है किसी व्यक्ति विशेश के चारों तरफ negative energy जो की lower vibrational energy है वो घेरा डाल देती है और जब आप ये शक्ति डालोगे तो वो negativity जो darkness है उसको दूर करेगी और जैसी दूर होगी उसके मन की सोच बदलेगी उसका वहवार बदलेगा उसमें परिवर्तन आएगा पहले फसल अच्छी नहीं आदे थी सब ख़ादीर या सब डाले बस फसल अच्छी रहे हर चीज पर गमाँ है तो वो बनकुल कम का कमईा है उसमें निकलते ही नहीं था 10 कुंटल से ज़्यादान निकलता ही नहीं था लेकिन अब तो इस बार से बहुत जादाने पानी के बगर भी फसल आ गई है नहीं तो पूरी सूख जाती एक नोजल चलता ता मातर आसपास की जमीन दो नहीं भींजती थी पूरी बॉनी हुई कि जब ही सिदी पी जल गई तो क्या से फसल आई इस दिन की फसल तो आप भी जानते हो देखते हो कि बिना पानी की तो बग जिन में चमक भी आगई है उसमें पहली कि मिटी सककी मिटी सबुर्ट अंतर रहें कि जो हैं कि अमाने ऋलाओ में जेटू कि हमारी हरिवरी परिवार कुसे आल है प्रफ्ची का टैंसन में यह कि सपल्त कई साहट झाजी हो रहा है अभाबड जी किसी भी एक सकती से हैं धर्ती की उपज बढ़ेगी और जैसे जैसे उपज बढ़ेगी हर बरस खेती का उत्पाद भी बढ़ेगा वो भी फसल की जड़त जादा होगी और खर्चा कम होगा आज लोग बोलते हैं कि खेती गरीबों के लिए नहीं रह गई शिवयोग कहता है खेती गरीब किसान के लिए उसको अमीर बनाने के लिए रह गई